सो, नमस्कार दोस्तों, मैं आ चुकी हूँ अपनी एक नई वीडियो लेके, जिसकी मैंने एक शॉर्ट भी डाली थी और अब मैंने उसकी वीडियो एडिट करके अब डालूँगी मैं ये वीडियो। तो इसमें मैंने एक मिनी mandala बनाई है। फर्स्टली मैंने इसमें एक गत्ता लिया है, जो कॉपी का होता है ना नॉर्मली, वो लिया है। और उस पर मैंने फर्स्टली उस पर पहले मैंने वाटर कलर से थोड़ा सा पेंट किया है, क्योंकि मुझे इसमें बैकग्राउंड कलर लेना था। अगर आप नहीं लेना चाहते तो कोई ऐसा ज़रूरी नहीं है, बट हाँ अच्छा लगता है अगर mandala में पीछे बैकग्राउंड में कलर होता है तो। तो मैंने फर्स्टली इसमें गिटार बनाया है एक छोटा सा, और मुझे बीच में थोड़ा शौक़ चढ़ा था सॉन्ग का, तो मैंने सोचा कि एक बार इसको ट्राई करते हैं। तो मैंने इसमें पहले पेंसिल से सिंपली गिटार बनाया है, जैसे भी आप बनाना चाहें। और अगर आपको इसका बैकग्राउंड कलर, मेरा जो है, मेरा को ऑरेंज पसंद है तो मैंने ऑरेंज यूज़ किया। अगर आपको कोई और सा बैकग्राउंड कलर यूज़ करना है तो आप वो भी कर सकते हैं। इसमें मैंने फिर नॉर्मली कंपास से पहले सर्कल्स ड्रॉ करे, क्योंकि इसमें डिज़ाइंस बनाना मुझे डायरेक्ट था पेन से। इसमें मैंने पेंसिल का यूज़ नहीं किया है, रेयरली यूज़ किया था। तो वैसे अगर आपको कंपास यूज़ करना है तो मैं बता भी सकती हूँ कौन सा कंपास यूज़ करती हूँ। इसमें हम पेन भी लगा सकते हैं, क्योंकि कुछ कुछ कंपास ऐसे होते हैं जिसमें पेंसिल का ही यूज़ होता है, हम डायरेक्ट पेन से सर्कल्स नहीं बना सकते। तो मेरे पास अभी मैंने ख़रीदा है ये, तो मैं आपको ये भी बता दूँगी कौन सा कंपास है। और फिर मैंने इसमें डिज़ाइंस ड्रॉ करे सिंपली, जो बिगनर्स होते हैं उनके लिए सिंपली नॉर्मल डिज़ाइंस हैं ये। और अगर आपको ये कॉपी करना है तो आप कॉपी भी कर सकते हो प्रैक्टिस के लिए। जो मैंने ये डिज़ाइन बनाया है वो बहुत कॉमन यूज़ होता है mandala में। ये एक आ, सबसे कॉमन डिज़ाइन है जो नॉर्मली सब यूज़ करते हैं। एंड then फिर स्टार्ट मैंने किया इस पर हाफ सनफ्लावर्स की पेटल्स होती हैं उसका डिज़ाइन, एंड then थोड़ा सा अलग यूनिक लिया मैंने अपना ही डिज़ाइन। वैसे तो ये डिज़ाइन आपको कहीं भी मिल जाएगा, बट मैंने थोड़ा इसको अलग बनाया अपनी तरह से। तो जब आप mandalas स्टार्ट करोगे तब आपको डिज़ाइंस नहीं पता चलेंगे, ये मैंने पहले भी बोला था। बट जब आप धीरे धीरे बनाने लग जाओगे तो आपको डिज़ाइंस अपने आप ही याद आ जाएंगे कि हाँ ऐसे भी बन सकता है, या हाँ हम इसमें भी बना सकते हैं। तो ना जब हम बनाने लग जाते हैं ना तो हमें हर चीज़ में वो चीज़ दिखने लग जाती है कि हाँ यार यहाँ ऐसा बन सकता है, या हम कॉपी में बनाने लग जाते हैं। जैसे मैं डेली करती रहती हूँ, जब मैं पढ़ती हूँ तो मेरा मन नहीं करता है तो मैं यूजुअली मैं ड्राइंग्स ही ड्रॉ करने लग जाती हूँ, या mandalas के कोई न्यू डिज़ाइन अगर मुझे याद आता है तो मैं उसे ड्रॉ करने लग जाती हूँ। जैसा कि मैंने पहले भी बोला है कि mandalas में पेशेंस होने चाहिए, क्योंकि ये ब, एक दिन में बनने वाली ड्राइंग नहीं है। हाँ अगर आप मिनी बना रहे हो तो कह सकते हैं, बट हाँ अगर आप बड़ी बना रहे हो तो उसमें टाइम लग सकता है। तो जब आप mandala के बारे में सर्च करोगे या ड्राइंग्स देखोगे ऑनलाइन तो आप ये भी देखोगे कि हर mandala में एक यूनिक पैटर्न होता है, क्योंकि कोई mandala सेम कभी हो ही नहीं सकता। तो स्टार्ट विद दिस कि हमें mandala में हर बार यूनिक पैटर्न बनाना है, सिमेट्री यूज़ करनी है, स्केल्स का ज़्यादा यूज़ करना होता है, कंपास का बहुत ज़्यादा यूज़ करना होता है और हमें सही से उसके स्केल्स की लाइन क्लिक खींचनी आनी चाहिए या पेंसिल से अगर हम डिज़ाइन बना रहे हैं तो वो एक एक्यूरेट बनना चाहिए। अगर हम सर्कल mandala बनाते हैं ना तो उसमें हमें ज़्यादा लगती है क्योंकि उसमें सिमेट्री होनी चाहिए हर साइड से, क्योंकि जब हम सर्कल में ड्रॉ करते हैं ना डिज़ाइन तो कहीं ज़्यादा बन जाती है। जैसे सनफ्लावर की पैटल बना रहे हैं हम अगर एक सर्कल में तो हमें उसके लिए एक एग्जैक्ट मेजरमेंट से बनाना पड़ता है, इसलिए हम उसमें डी का यूज़ ज़्यादा करते हैं। तो अगर वो पैटल अगर कोई बड़ी बन गई, कोई छोटी बन गई, तो जब आप डिज़ाइन बनाएंगे ना तो वो डिज़ाइन गड़बड़ हो जाता है और देन उसके बाद mandala फिर बहुत अजीब लगती है। तो मैं यही कहना चाहूँगी कि हाँ, अगर आप यूज़ कर रहे हैं, mandala बना रहे हैं, सर्कल mandala बना रहे हैं या मिनी mandala बना रहे हैं, तो उसमें मेज़रमेंट्स का ज़्यादा ध्यान दें क्योंकि उसमें बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम हो जाती है फिर। ऐसा मैंने ये गिटार mandala बना रही हूँ, इसमें मेरे को ज़्यादा सिमेट्री की ज़रूरत नहीं पड़ी क्योंकि इसमें हाफ हाफ सर्कल थे, वो पूरे कंप्लीट सर्कल नहीं बनाए, इसमें semi circle and semi circle बनाए। तो जब हम स्टार्ट करते हैं ना mandala, तो अगर हमें डिज़ाइंस याद नहीं आते ना तो हम ऑनलाइन देख सकते हैं, इसका कोई ऐसा रूल नहीं होता कि हमें देख के नहीं बनाने हैं। तो फर्स्टली मैंने भी ऐसे ही स्टार्ट करा था, जब मैंने mandala स्टार्ट की थी तो मैं भी थोड़ा सा ऑनलाइन देखती थी कि डिज़ाइंस कैसे बनते हैं। देन स्टार्ट्स कॉपिंग इट, मैंने उसको थोड़ा कॉपी करना शुरू करा पैटर्न्स को और कुछ अपना दिमाग लगाया क्योंकि इसमें बहुत ज़रूरत होती है इस चीज़ की। और फिर धीरे धीरे करके आ गई मुझे भी। <laughs> और अब ये इस mandala में मैंने थोड़ी सी अपनी यूनिकनेस दिखाई दी। मुझे ये थोड़ा खाली खाली लग रहा था तो मैंने इसमें और डिज़ाइंस ड्रॉ कर दिए क्योंकि गिटार यानी कि म्यूज़िक, तो मैंने इसमें थोड़े से पैटर्न बना दिए इस म्यूज़िक के जो यूज़ होते होंगे, मुझे भी ज़्यादा नहीं पता है। फिर मैंने इसमें साइड्स में mandala बना दी, बहुत छोटे छोटे डिज़ाइंस बना दिए। फिर सूरजमुखी की छोटी छोटी पंखुड़ियाँ, <laughs> सनफ्लावर पेटल्स या कुछ और भी बोल सकते हैं इसको, मैं तो इसे ऐसे ही डिनोट करती हूँ, बट ये काफ़ी अच्छे लगते हैं जब ये बन जाते हैं मिनी मिनी से। और फिर मैंने इसमें थोड़ी सी और यूनिकनेस या डिज़ाइंस और मन कर रहा था इसे थोड़ा सा और यूनिक बनाए या थोड़ा अलग बनाए, तो मैंने इसको ऐसे ड्रॉ किया। और जब मैंने इस पर बनाया, ये ब्लैक जेल पेन यूज़ किया था, तो वो गलती से मेरे हाथ से फैल भी गया था क्योंकि इसका जो लेयर थी ना वो थोड़ी सॉफ्ट या ये थोड़ी शाइनेस शाइन वाली थी तो इसलिए अगर आप ऐसा पेपर या ये गत्ता या जो भी बोलें इसको यूज़ कर रहे हो तो अगर हो सके तो परमानेंट मार्कर यूज़ कर लो या थोड़ा ऐसा पेन यूज़ करो जो फैले नहीं, क्योंकि ये मेरा ख़राब भी हो गया था थोड़ा सा। सो, इसके बाद मैंने इस पर एक ट्रांसपेरेंट शीट चढ़ा दी और फिर उसको पेपर पे चिपका के और उसे फ्रेम फ़ोटो फ्रेम की तरह बना दिया। तो अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक शेयर कमेंट सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you.